तो डेर इस्टूडेंट आज किस वीडियो में बात करेंगे बीए फिप्त समस्टर यानि कि बीए पंचम समस्टर के जियोग्राफी यानि कि भुगोल के सिकेट पेपर के पूरे पूरे स्लेवर्स और मौस्ट्यू पार्टने टॉपिक्स के बारे में तो जिन जिन भी वहीं आपको बताने वाला हूं सारे पर्स नहीं से बाहर कुछ भी नहीं हागा तो आपको तैयार करने में समस्टर नहीं वांट यहांन रहे गया झार यह सब आपको नहीं लगेगा और आपको जानकारी भी हो जाए कि क्या क्या आएगा तो चलिए शुरू करते हैं प्रूब के तोर पर देखे लिए वर्स आपका तिरती है यानि कि थार्ड यह समिस्टर आपका फिप्त है ठीक है और सब्जेक्ट आपका जो जियोग्राफी है से किंड और प्रश सब्जेक्ट होते हैं वह जितने ही सब्जेक्ट होते हैं चाह जियोग्राफी ले लिजी चाहे राज नीति यानि प्रोटकल फायन्टर सोलोजी लेज़े हिंधी, सभी आठ चैब्टर में डिवाइड होते he, आप उन्हें को चैब्टर बोले, यूनिट बोले, तोपिक्स बोले, सब एक ये ठीक है, तो ये पुरा पुरा स्लेबर्स भी आठ यूनिट आठ चेप्टर में ही डिवाइड है ठीक है और यह पूरा का पूरा चेप्टर और टोपिक्स जो है वो असलेबर्स जो है वो इंग्लिस में आपको अच्छे समझ सके इसले पूरे-पूरे सबसे पर इसके बारें परेश्य आपको बदाते हैं कि से क्या है रिमोट सिंसिंग के प्रकार बताइन वह सब Max in ka 2 और का ये और उसके विकास के बारें मता है ईतिहासिक भीकाफ या निए या पहले वीसका कैसे विकास हुआ और उसके बाद अगला जो टोफिक सी में हूँ गुरहं के परकार बताईए ठीक है तो यहां से प्रशन बनें गे एक हो गया रिमोट 지ंजींग के परिमाफात हो गया प्रकारती होगा दैरह और ओर दाइरह रहनेखत विकाफ यह चार हो गया तो इस प्रकार चार कोशिचन बन सकते हैं फर्स्ट इंट से सम्बंद़ ठीक है इसमें से रिमोट सेंसिंग यही आपके प्रस्वन पत्र करा नहां है तो अदियान से सुन लेजिए से से सुन लेजे रिमोट सेंसिंग जो है वो दूर से जानकारी या फिर आप लोग कह सकते हैं सुचना प्राप्त करने की एक प्रक्रिया है ठीक है जिसको रिमोट सेंसिंग कहते हैं फिर से सुन लेजे रिमोट सेंसिंग एक प्रक्रिया है जिसके माद्धन से दूर से उस चीज के बारे में जानकारी और सुसना को कलेक्ट करना ही रिमोर्ट सेंसिंग कहलाता है एक्जामपल ग्रूप में जैसे कि माली जै कि आप ड्रोन के माध्यम से आजकल ड्रोन चले नहीं है तो ड्रोन के माध्यम से उपर जाके जिसे ड्रोन का एमरा आपने देखा होगा तो ड्रोन पर जो मतलब कि कहां पर गाउं है कहां पर सहर है कहां पर नहर है कहां पर नदी है कहां पर श्कूल है ठीक है कहां पर क्या है तो इन सभी की जानकारी आपको दूर से ही हो जा रही ना कि कहां पर क्या है तो इसी को कहेंगे remote sensing ठीक है तो यह हो गया remote सेंसिंग इसकी परिभाफ़ा ठीक है और इसके प्रकार के बारे में पढ़ लेना आपको दायरा और अतिहासिक ठीक है यह इंपॉर्टन टोपिक्स हैं जहां से प्रस्ट मनेंगे हलाकि इनके बारे में आपको बता देंगे किनका उत्तर कहां पर मिलेगा जिसे यह को उप ग्र схण के प्रकार बते हें तो अपगर्णय दोप्रकार के होतों होते हैं प्रकर्ति को एक उर्जा का रोप है जो बिदुद्द जाहनर Σुण लीजेगा बिद्द्द चुमिक विक्रण जोकि एक उर्जा का रूप है जो बिद्द्ध और चुम्बिके टरंगों के रूप में फ्हेलता है । जुंप टुर में एक खाल्ड कहेंगे और प्रेट फार्म संसर के बारे मताना पड़ेगा ठीक है प्रेट फार्म क्या से यहां से कुछ यह चाहेंगे उसके वाद जिल्ट रिजिल्टेशन का मतब यह हो गया कि किफी चीज के बारे को उसकी जो क्वालिटी उसको जनना जिसे कि आपको फोटो देखते हैं तो उसकी जो हाई रुसलेशन राहता है तो फोटो किलियर देखती है अगर रे लेशन कम होता तो फोटो फ्री की यह फिर थिक्ति तो रेजिलेशन जो और कि वो आपके जो कुछ भी चीज बी कोई भी चीजस की कौवाल्टी और उसकी विशीश्य को दिखाती है तो रिज Adam के बारे इंद जोड़ा question आएगा remote sensing graph से जोड़ा question आएगा प्रेट फार्म और sensor कुछन आएगे लेजलेफन को जो question आएगे ठीक है ने में रेडियो मेंट्रिक्स वी question आया था तो इसको भी पड़ सकते हैं तो यह कुछ ठीक है उस दूर रहकर भी जानकारी और सुचना को कलेक्ट करना या फिर कलेक्ट करने की जो पिरकिरिया है जानकारी लेने के पिरकिरिया है दूर से उस चीज़ के बाएं जानकारी लेना वही होता है रेमोट सेंसिंग आप सब्दों में कहें तो दूर से ही किसी के बारे में जानकारी collect करना प्राप्त करना ही remote sensing है और कोई चीज अगर आप collect करेंगे तो वो कहीं न कहीं आपको store करना पड़ेगा उसको पहले analysis करना पड़ेगा कि गलत क्या है सही क्या इसमें तो वहाँ पर data processing होगा मत्तब कि remote sensing के माद्यम से आप किसी चीज को capture करेंगे खीचेंगे ठीके तो वह data कहीं न कहीं जाएगा तो जाने से पहले restore होने से पहले process होगा फिर कहीं न कहीं वह Store होगा ठीक है तो वही इ push pushing मत्तब कि बीच का process saw मालिजर कि आप जब खाना खाते हैं खाना खाते क्षानेगे पिड में जाता हो process होता धृके उसके करेंगे लेटिंग के निकल जाता है तो प्रोसेस्ट वही चीज़ होगे डेटा प्रोसेसिंग ठीके जो प्रोसेसिंग बीच में होती उसके बाद द्रस और डिश्टल चभी ठीक है प्रासंस्क्रण तकनीके बाई किसी चीज को डिश्टल माध्यम से जैसे फोटो किच गया तो फोटो वह आपको डिश्टल माध्यम से तो अच्छ भी आपको दिखेगी ठीक है तो इन सभी तकनीकों को बारे में कोश्चन पूछे जा वकते हैं करण होते हैं जिनके माध्यम से दूर रहकर या ऊपर से रेमोंट सेंसिंग के माध्यम सुष्क्रीज के बारे में आज कल आपने देखा होगा टेकनोलोजी यहां तक बढ़ गई है कि आप खेत में देखिए पहले क्या होता तो खाट डालना दवाई डालना खेत में लोग का और दवाई डालना यह प्रक्रिया की जा रही तो क्या है दूर से डाली जा रही ठीक है इसको रिमोट सेंसिंग कहेंगे वानिकी भूमिप्योग भूमिकबर मांचित्र समुद्री अध्यन और आपदा प्रबंधन ठीक है इन सब चीजों के बारे में जानकारी प्राप् तो उसका प्रबंध करने के लिए उससे एलेट रहने के लिए कुछ हम लोग रिमोट सेंसिंग के मादने से बहुत चीज़े कर सकते हैं तो यहां से कोश्चिन पूछे जाफकते हैं कि फैरी नियोजिन में ठीक है रिमोट सेंसिंग का उप्योग बताईए शमुद्री अध परच्चे देखने को मिलेगा जी आईएज क्या है जी आएज को परिछे दीजिए परिमाफ़ा देजीया उधाना इतिहाप और जी आइएस के बारे मताई तो चलिए अब जीए इस के बारे में जानते हैं बहुत ही महात्त मून टॉपिक से भी है ठीक है धानत से सुनेंग सब्रकार के प्रस को सब्सक्राइब नाम होता है च्टम में जानकारी को प्राप्ट करने का सबिद्ञ तो जी आइएस के बारें थोड़ा परचे Sun लीजी तोर पर तब आपको समझ में ठीक है यह की परिभा فाण और उसके बारे मिजानकारी तो जी आई एस का पूरा नाम में ने आपको बताई रखा है ठीक ग्राफिक इन्फोर्मेशन सिस्टम जिसको हिंदी में भौगोलिक फुष्चना प्रणाली बोलते हैं जी आई एफ एक कंप्यूटरी क्रत तक्निकी मतब कि कंप्यूटर के माध् है ठीक Everything एक ऐस धा करने के लिए एक ढांचे की रूप में भौगोलिक्निक ग्राप की रूप मेंंtat आई तयार करती है और रुकी उसके सटूर करेंगे ठीक एक अठा करीं तो वह होता है जी एकटा करना होता है pps कि यह होता इसमें किशी चीज को आप के रुख में फोटो के रुख में उसके वारे में जानकारी रहेना कि हूसरी का आप कोई फोटा देख लेंगे ना किसी एक्टर पर कि तो आपको परिशे आप उसका देपाएंगे हैं इस तरह का इंसान है यसे इसका पॉपलर्टिए इतनी से इतने इतने मेर्च खेले हैए इसका घर यह यह है यह विह पाँ तो यह जानकारी पाजाएंक इसी अदिम से पाजाएंगी क्राफिक के माधिय से पाजाएंगी अगर कोई बोल दे क्रिक्रेटर तो क्रिक्रेटर में बहुत लोग आ जाएंगे किसका परच्छे आप देंगे तो यह बहुत ही इंपॉर्टन कोश्चे जी आइस का परच्छे जी आइस की परिवाफ़ा इसकी अधारा और इसका इतिहास ठीक है यह आपको तैयार करना की जी आइ ठीक यहाँ से कोष्चन मिन ह reports भी इसंवे प्रणाली देटाम क्या है वेक्टर देटा क्या है जिसमें से आपको समय परणाली और वेक्टर डेटा तयार करना है बस ठीक है ओके ति यहां से प्रश्ण बन सकेंगे पूरा पूरा जो इस लेबल से टोपिक से यहें पर समाप्त होता है इनहीं आठ यूनिट और आठ चैप्टर फे जोड़े कोईशन पूचे जाएंगे इस सब्सक्राइब कर लिजेगा और मिलते गोड़ने वीडियो में जब तक के लिजाएंगे